Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे हो। मैं भी अच्छी हूँ। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को जो लोग नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल का आइकन प्रेस कर दीजिए और जो पुराने हैं वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लाई हूँ आपके लिए कुछ ब्यूटी टिप्स जो कि Winter's ke liye हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी बॉडी में तरह, बॉडी में अलग-अलग तरह के विटामिन्स होते हैं जो अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। सबकी अपनी इम्पोर्टेंस है विटामिन्स की। जब बारी आती है ग्लो की, इम्यून सिस्टम को बढ़ाने की, तो हम, हमें क्या चाहिए? vitamin c चाहिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। हम इसको प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, इसीलिए हम ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, खट्टी चीज़ें खाते हैं। तो आजकल कोविड में भी vitamin c को ही रेफ़र किया जा रहा है ताकि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बढ़े। फिर हम अगर हम skin की बात करें, skin में ग्लो लाने के लिए, यूवी रेज से प्रोटेक्शन के लिए, डल skin को रिमूव करने के लिए, रिंकल्स, फाइन लाइंस सबको हटाने के लिए vitamin c मस्ट है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी, रेमेडी लाई हूँ जिसे आप वीक में तीन या चार बार या दो या तीन बार यूज़ कर सकते हैं। vitamin की सी से skin हेल्दी दिखने लगती है, skin पे ग्लो आता है। और vitamin c आप अपने खाने में भी ऐड कीजिए, ठीक है। और skin में जो आपने जैसे ये vitamin c लगाना है उसके टिप्स तो मैं आपको बताती रहती हूँ, लेकिन डाइट में भी आप vitamin c वाली चीज़ें थोड़ी यूज़ कीजिए। इससे हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो हेल्दी होता है। vitamin c से हमारे जो अंदर रोगों, रोगों से लड़ने की शक्ति है वो बढ़ती है vitamin c से। और लेकिन एक्सेस ज़्यादा मात्रा में भी नहीं लेना है, मतलब कि according to our body, according to our digestive system he vitamin c हमने लेना है, ज़्यादा भी नहीं यूज़ करना है। हाँ, कुछ हमें खाने में vitamin c हमें अपने खाने में शामिल करना चाहिए, जैसे लेमन हो गया, ऑरेंज जूस हो गया, ठीक है, आंवला हो गया, तो इससे हमारी skin में भी ग्लो आता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने क्या करना है कि जो मामा अर्थ का vitamin c का फेस वॉश है वो आपने यूज़ करना है। vitamin c का मामा, मामा अर्थ का जो vitamin c का फेस वॉश है उसको आपने यूज़ करना है। इसमें टर्मिक हल्दी और vitamin c का कम्बिनेशन आपको मिलेगा। इसको आप भी मतलब कि डेली आप इसको यूज़ कर सकते हैं skin पे, ठीक है। मामा अर्थ का, मामा अर्थ का vitamin c का फेस वॉश आपने यूज़ करना है। Then उसके बाद आपने मामा अर्थ का vitamin C face wash milk, ये skin को लॉन्ग लास्टिंग करेगा और लॉन्ग लास्टिंग hydrate करेगा और ये वैसे भी लॉन्ग लास्टिंग है।
सबसे पहले आपने फेस वॉश लेना है मामा अर्थ का, vitamin c का, जिसमें कि टर्मिक और vitamin c का कम्बिनेशन है। Then आपने क्या करना है, then आपने मामा अर्थ का ही vitamin c का मिल्क, ठीक है, Mamaearth vitamin C face milk, ये भी skin को hydrate करता है और ये लॉन्ग लास्टिंग है। ये दो चीज़ें आपने डेली यूज़ करनी है। आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हो, ठीक है। अगर अच्छी सिटी में रहते हो तो आपको मार्केट में भी ये मिल जाएगा, ठीक है। मामा अर्थ के ही दोनों प्रोडक्ट्स हैं, इनका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है और skin ke liye भी ये बहुत ज़्यादा बढ़िया है। Skin को hydrate करेंगे, skin पे ग्लो आएगा। इसके साथ ही मैं आपको एक होम रेमेडी भी बताने जा रही हूँ। तो इसके साथ आपने क्या करना है, इसका तो आप डेली यूज़ करेंगे ही करेंगे दो बार, एक अपने होम रेमेडी भी करनी है। उसके लिए आपने क्या करना है, आपने हाफ टमाटर, आधा जो टमाटर होता है, टमाटो है, उसको लेना है, उसको कद्दूकस करना है, ठीक है। और आपने रोज़ वाटर लेना है। ये रोज़ वाटर विंटर में skin को hydrate करता है। एक या दो टेबल स्पून, स्पून आप इसमें रोज़ वाटर ऐड करेंगे, ठीक है। Then आपने क्या करना है, आपने कस्तूरी हल्दी लेनी है। कस्तूरी हल्दी एक पिंच, एक चुटकी डालनी है इसमें। सबसे पहले आपने हाफ टमाटर को कद्दूकस करना है, ठीक है। उसमें आपने वन या टू टेबल स्पून रोज़ वाटर डालना है, ठीक है। नंबर थर्ड पे आपने क्या करना है, आपने कस्तूरी हल्दी लेनी है, एक चुटकी, एक पिंच। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, आधा कटा हुआ टमाटर लेना है, उसको कद्दूकस करना है आपने, उसमें रोज़ वाटर के दो टेबल स्पून आपने डालने हैं, दो चम्मच रोज़ बल, रोज़ वाटर, गुलाब जल जिसको हम डालते हैं, बोलते हैं। Then आपने उसमें कस्तूरी हल्दी, कस्तूरी हल्दी बहुत ही अच्छी हल्दी है, अच्छे ब्रांड की हल्दी है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपके घर में कस्तूरी हल्दी नहीं है तो किचन की हल्दी भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। एक पिंच, एक चुटकी हल्दी डालनी है आपने। Then आपने क्या करना है, नंबर फोर पे आपने ग्लिसरीन की पाँच से छः ड्रॉप्स डालनी है। Winters में ग्लिसरीन भी skin ke liye बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है। Then आपने क्या ऐड करना है, एक टेबल स्पून आपने एलोवेरा जेल ऐड करना है। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ जो मैंने होम रेमेडी आपको बताई है। आधा कद्दूकस किया हुआ टमाटर लेना है, उसमें आपने एक या दो चम्मच रोज़ वाटर डालना है। Then आपने एक चुटकी उसमें कस्तूरी हल्दी डालनी है। Then आपने उसमें, then आपने उसमें ग्लिसरीन डालनी है, चा-, पाँच से छः ड्रॉप्स डालनी है और एक टेबल स्पून आपने एलोवेरा जेल डालनी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope कि आप इसको डेली यूज़ करेंगे, ये आपकी skin में बहुत ज़्यादा ग्लो लाएगा। ये मैंने आपको vitamin c का जो ये इंग्रेडिएंट्स बताए हैं vitamin c के हैं, ये skin पे काफ़ी ग्लो लाएंगे और Winters ke liye ये बहुत ही बढ़िया है। आप इसको यूज़ कीजिए अपने घर में।
skin पे बहुत ज़्यादा ग्लो आएगा। आप ये दो दो मैंने आपको बताए हैं मामा अर्थ के प्रोडक्ट्स बताए हैं, फेस वॉश और जो मिल्क है, इसको आप यूज़ करिए। इस, ये जो आप मैंने होम रेमेडी बताई है, इसके बाद भी आप मामा अर्थ का जो मिल्क मैंने आपको बताया है तो इसको आप बाद में ये वाला यूज़ करिए, इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद जो मैंने आपको बताई है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको ये मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरी वीडियो से आप कुछ सीख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया कीजिए। अगर आपके घर में आसपास या स्टूडेंट्स हैं सलून के, उनको भी रेफ़र कीजिए कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने नेबर्स में, अपने रिलेटिव्स में। तो फ्रेंड्स, मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एटलीस्ट दो या तीन मिनट के लिए ज़रूर वॉच किया कीजिए। मैं ये नहीं कहती कि फुल वीडियो वॉच करो, मुझे पता है कि ये पॉसिबल नहीं है कि हम फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड सबकी वीडियो जो है मतलब कि फुल फुल वॉच करें, ये किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। इतना टाइम भी नहीं होता है सबके पास, सब बिज़ी हैं। लेकिन दो या तीन मिनट के लिए प्लीज़ आप वॉच करें, ठीक है। और मैं भी सबकी, मैं ये तो नहीं कहती मैं सबकी फुल वॉच करती हूँ, क्योंकि मेरे पास भी इतना टाइम नहीं होता है। मैं सीरियसली बोल रही हूँ, फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि दो तीन मिनट में सबकी वीडियो वॉच करती हूँ। ऐसे बिल्कुल ही स्पैम मैसेज नहीं मारती हूँ। दो से या दो से तीन मिनट में हमेशा वीडियो को वॉच करती हूँ, क्योंकि मेरे लिए भी पॉसिबल नहीं है कि मैं चार सौ बंदे की, पाँच सौ बंदे की फुल फुल वीडियो वॉच करूँ, ठीक है। मैं वीडियो को भी छोटा बनाने की ही कोशिश करती हूँ, पाँच से सात मिनट या आठ मिनट के लिए, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करती हूँ। तो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। Thank you so much. I hope कि मुझे आप सब सपोर्ट करोगे। Thank you so much.